नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर सेक्सुअल कंप्लेंट्स को ठीक करने के लिए आपने yohimbinum नाम की होम्योपैथिक दवा का नाम सुना है तो बता दूं आपको कि इसका बहुत ज़्यादा मिसयूज़ होता है। तो ज़रूरी है इस वीडियो में बताना कि भाई इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है और कैसे आप इसे बेस्ट बेनिफिट्स पा सकते हैं। तो समझदारी वाला डिसीजन लीजिए और वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए। तो सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि भाई आखिर ये yohimbinum दवा इतनी फेमस क्यों है, क्या है इस दवा का राज। देखिए, yohimbinum बेसिकली योहिम्बिन नाम का एक प्लांट है और ये प्लांट या ट्री जो है वो वेस्ट अफ्रीका में मिलता है। इस प्लांट की जो बार्क थी, यानी जो इसका जो छाल थी, उसमें एक कोई क्रिस्टलाइन कलर का लिक्विड टाइप कुछ निकलता था, जिसे वेस्ट अफ्रीका के जो नेटिव लोग थे इस्तेमाल करते थे अपनी सेक्सुअल कंप्लेंट्स के लिए, सेक्सुअल ताकत को बढ़ाने के लिए, और उन्हें उससे बहुत अच्छा फ़ायदा होता था। एक बड़ा अच्छा एफ्रोडीजियक था। जब रिसर्चर्स ने कोशिश करी पता करने की ये क्या है, तो पता चला कि योहिम्बिन नाम का एक एल्कलॉइड उसके अंदर मौजूद है और इसी एल्कलॉइड या वो क्रिस्टलाइन सब्सटेंस जो है उससे बनी दवा होम्योपैथी में मौजूद है, जिसका नाम है yohimbinum. अब सिर्फ होम्योपैथी में ही नहीं, अगर आप थोड़ा सा इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको योहिम्बिन नाम से बहुत सारे इंटरनेशनल लेवल के अच्छे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे जो कि सेक्सुअल कंप्लेंट्स को ईज आउट करने के लिए बहुत ज़्यादा फेमस या इफेक्टिव माने जाते हैं। अब सवाल उठता है कि भाई ये दवा किसे सूट करेगी। बहुत ध्यान से समझिए, ये नहीं समझा तो फिर दवा से फ़ायदा कैसे उठाएंगे। देखिए, जो होम्योपैथिक लिटरेचर है, अगर आप उसे एक किताब से ना पढ़ के बहुत सारी किताबों से पढ़ें और एक एनालिसिस निकालने की कोशिश करें, और अगर प्रैक्टिकल नॉलेज आपके पास है तो एज अ डॉक्टर मैं आपको बता दूं कि भाई जब भी मेरे पास कोई एक ऐसा मेल patient आए जो किसी भी रीज़न की वजह से इमोशनली डिस्टर्ब हो गया, उसके इमोशंस पर बहुत बड़ा सदमा लगा, वो बहुत सोच विचार और टेंशन में चला गया, उसकी वजह से खाना पीना उसने छोड़ दिया, अनीमिया यानी खून की कमी हो गई इस वजह से, बतला दुबला हो गया, शरीर में ताकत नहीं रही और उसके संग में सेक्सुअल कंप्लेंट्स डेवलप हो गई। इसी के साथ मेंटली बहुत ज़्यादा इरिटेबल, बहुत ज़्यादा चीज़ों से दूर रहने वाला, भागने वाला, और फिर इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोचकर और पुरानी बातें जिनकी वजह से इमोशनल डिस्टर्बेंस हुआ था, यानी मानसिक तौर पर वो परेशान हुआ था, उन बातों को सोचकर जब नींद भी ना आए, सेक्सुअल कंप्लेंट्स भी हो जाएं और एक तरह से patient लगभग लगभग इम्पोटेंट हो जाए, तो ऐसे मरीज़ के लिए yohimbinum एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो अगर इन जनरल शॉर्ट में बोलूं तो जब भी कोई patient आए जो एंग्जाइटी डिसऑर्डर से जूझ रहा हो, डिप्रेशन से जूझ रहा हो, और ग्रेड उसका बहुत ज़्यादा हो, यानी मरीज़ बहुत परेशान हो, संग में सेक्सुअल कंप्लेंट्स हो, Yohimbinum is a very effective medicine. तो कह, कहने का मतलब यह है कि जब कंप्लेंट सेक्सुअल तो हो, ऑर्गेनो स्पेसिफिक हो, लेकिन मेंटली कहीं ना कहीं वो उसका रीज़न कनेक्टेड हो, तो तब yohimbinum बहुत ज़्यादा इफेक्टिव साबित होती है। अब अगली बात समझिए कि ये कब नहीं लेनी चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी है, मैं आपको बता दूं। अब देखिए, मैंने बता दिया किसे सूट करेगी। तो अब अगर ऐसे इंडिविजुअल या कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसे सेक्सुअल कंप्लेंट्स हैं, वो डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने कोई अल्ट्रासाउंड कराया, कोई टेस्ट कराया, ठीक है, और कहीं पे पता चल गया कि उसके कोई लिवर में स्वेलिंग है, पैनक्रियाज में स्वेलिंग है, स्प्लीन में स्वेलिंग है, इंटेस्टाइन में स्वेलिंग है, या फिर मरीज के कहीं पे किडनीज में स्वेलिंग है, तो अगर उसकी बॉडी में कहीं पे भी स्वेलिंग है, बहुत समय से वो स्वेलिंग चल रही है, या फिर अभी हाल फिलहाल में डेवलप हुई है, तो ये मान के चलिए ये दवा तब बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं साबित होगी और माना जाता है कि ऐसी कंडीशन में दवा को नहीं देना चाहिए। तो जब जिसे सूट करे उस वाली कंडीशन हो और कोई पेट संबंधी सूजन की बीमारी ना हो, या तो बहुत समय से या हाल फिलहाल की, तो ऐसे में yohimbinum देने पर अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। अब सवाल उठता है कि इस दवा के बेनिफिट्स क्या हैं। देखिए, ये बहुत ज़रूरी है और समझना भी आपको पड़ेगा कि क्या वास्तव में बेनिफिट्स हैं। देखिए, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन एक ऐसी कंप्लेंट है जिसमें yohimbinum को इस्तेमाल करने पे मुझ जैसे डॉक्टर्स को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, लेकिन कैसे इस्तेमाल करनी है आगे बताएंगे। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में जब patient आए और वो कहे कि साहब इरेक्शन आ नहीं रहा, जितना प्रॉपरली पहले आता था उसके मुकाबले बहुत कम हो चुका है, मैं चाहता हूं कि बहुत अच्छा सा इरेक्शन आए पर कहीं ना कहीं वो चीज़ मुझे मैं पा नहीं पा रहा हूं और अब मेरे अंदर परेशानियां डेवलप कर रही हैं, तब ऐसे कंप्लेंट में जो yohimbinum है वो बहुत अच्छी दवा है। दूसरा हो गया प्रीमैच्योर इजैकुलेशन, कि भाई बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जा रहा है। वो डिस्चार्ज इसलिए हो रहा है कि शरीर में बिल्कुल ताकत नहीं है, तो जैसे ही इरेक्शन की चाहत आती है वो इरेक्शन प्रॉपर हो नहीं पाता, उसी के संग में because of weakness शरीर में कमज़ोरी है, ताकत नहीं है और वहीं पर डिस्चार्ज उसका हो जाता है। इसके साथ में जब मरीज़ को स्पर्मेटोरिया यानी स्वप्न दोष की शिकायत हो, यानी नाइट फॉल मरीज़ को होने लग जाए और वो नाइट फॉल रैंडमली अपने आप हो जाए, यानी बिना कुछ करे बिना कुछ सोचे, सिर्फ मरीज़ क्योंकि शारीरिक तौर पर कमज़ोर है और मानसिक तौर पर परेशान है, तो कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन में जब स्पर्मेटोरिया, नाइट फॉल या स्वप्न दोष मरीज़ को हो जाए और उसके बाद और कमज़ोरी आ जाए, तो यहाँ पर भी Yohimbinum is a very good medicine. तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि जब भी इम्पोटेंसी यानी नपुंसकता का की शिकार या शिकायत लेकर मरीज़ हमारे पास आए, उसमें मेंटल तौर पर परेशानी हो जिसकी वजह से सेक्सुअल कंप्लेंट्स आई हैं, फिजिकल तौर पर शरीर में बिल्कुल भी ताकत ना हो और खून की कमी के संग में मन मानसिक तौर पर मरीज बहुत चिड़चिड़ाया हुआ हो, एंजाइटी डिप्रेशन लेकर आए, स्पर्मेटोरिया यानी स्वप्न दोष की शिकायत या नाइटफॉल की शिकायत हो, इरेक्शन ढंग से ना हो रहे हों और डिस्चार्ज भी जल्दी हो रहा हो, तो इस तरह के हाईली इम्पोर्टेंट पेशेंट्स में yohimbinum बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स देती है। इसके अलावा ऐसे ही पेशेंट्स को जब सरदर्द की शिकायत हो और ऐसा सरदर्द हो कि वो सोच विचार उसके दिमाग से ना निकले और उसे सरदर्द के संग में उबकाई या उल्टी जैसे यानी माइग्रेन लाइक सिम्टम्स हो, पर एग्जैक्ट माइग्रेन ना हो, पर उबकाई संग में ज़रूर आ रही हो और मरीज़ को कई रातों से नींद ना आई हो, मरीज़ स्लीपलेस हो, उन्हीं बातों को लेके पुरानी उसी मानसिक जो गठजोड़ है उसकी उन सब बातों को लेकर वो परेशान हो, तब Yohimbinum is a very effective medicine. अब बात कर लेते हैं देखिए इसकी डोसेज के बारे में। मैं आपको बहुत क्लियर कट बता दूं, ये जो दवा है ये ऑर्गेनो स्पेसिफिक है, यानी मेल्स को फ़ायदा पहुंचाने वाली बहुत ही अच्छी दवा है। तो इसे इस्तेमाल करने का तरीका बहुत सिंपल है। दो पोटेंसीज हैं जिसमें ये दवा सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। नंबर वन है थ्री एक्स पोटेंसी जिसकी टैबलेट्स आती हैं जो yohimbinum 3x है, और दूसरा होता है yohimbinum q. अब एक बात आप समझ लीजिए कि अगर आपको वास्तव में yohimbinum से फ़ायदा चाहिए तो मैं क्लियर कट बता दे रहा हूं आपको, क्योंकि ये दवा में मानसिक लक्षण या मेंटल सिम्टम्स प्रीडोमिनेंट हैं जिसकी वजह से मरीज के अंदर शारीरिक लक्षण आ रहे हैं, तो अगर आप एक डॉक्टर से सलाह लें और प्रॉपर केस टेकिंग कराएं तो जो main important homeopathic deep acting remedy या कोई ऐसी दवा जो पूरे शरीर पर काबू पा सके और बहुत सारे लक्षणों को कवर कर सके, खासकर मरीज की मानसिक तकलीफ को ध्यान में रखते हुए सेलेक्ट करी गई हो, तो उसके संग में चाहे yohimbinum 3x लें या yohimbinum q लें, ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर सिर्फ ये सोच रहे हैं कि yohimbinum 3x या Q लेने से बेनिफिट आ जाएगा तो कहीं ना कहीं आप गलती कर रहे हैं। अब अगर आप yohimbinum 3x इस्तेमाल करना चाहते हैं बिना डॉक्टरी परामर्श के self medication में, तो मैं कहूँगा ऐसे में एक्सरसाइज, डाइट और अपने योगा का ध्यान रखें ताकि मानसिक तौर पर थोड़ा सा मन शांत हो और डाइट अच्छी लें ताकि शरीर में ताकत आए। तब yohimbinum 3x अगर आप दो टैबलेट सुबह दोपहर शाम ले रहे हैं और लगभग 30 दिनों तक ले रहे हैं तो रिजल्ट्स ज़रूर मिलेंगे। पर अगर डाइट, एक्सरसाइज और योगा आपने नहीं करा और केवल yohimbinum 3x लेने के बारे में सोच रहे हैं तो रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। और अगर ये सब करने के बाद भी ना मिले तो कहीं ना कहीं आपको वो जो मेन दवा के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, जो केस टेकिंग से निकाली जाए, वो दवा संग में लेंगे तभी रिजल्ट आएंगे। तो कुछ भी हो, 30 दिन इस्तेमाल करें yohimbinum 3x की 2 टैबलेट दिन में 3 बार मुंह में डाल के चूस लें। तो ये दवा इस्तेमाल करने से रिजल्ट ना मिले तो फ़ौरन चिकित्सक को दिखाएं। 30 दिनों के बाद ढंग से दवा लें, बातों को से डिस्कस करें। पर्सनल कंप्लेंट है, जब तक डिस्कस नहीं करेंगे सोल्यूशन नहीं मिलेगा। इसी तरह yohimbinum q इस्तेमाल करना चाहते हैं तो देखिए मैं बता दूं, ये मटीरियल डोजेज में यानी ज़्यादा क्वांटिटी में इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि किताबों में सिर्फ एक नहीं कई किताबों में मेंशन्ड है। लेकिन क्योंकि ज़्यादा इस्तेमाल होता है तो डोज लिमिट करना बहुत ज़रूरी है। इस दवा को केवल दिन में 2 बार लेना चाहिए और कोशिश करिए कि कुल मिला के 15 से 20 बूंद दवा जब भी लें तो आप आधे से 1 ग्लास पानी में डाल के लें, क्योंकि ये कड़वा होता है थोड़ा सा, और कड़वाहट को कम करने के लिए सिर्फ पानी का डाइल्यूशन ज़रूरी है। दवा उतनी ही इफ़ेक्टिव रहती है तो घबराने की कोई बात नहीं है। आप नॉर्मल एक ग्लास के अंदर आधा ग्लास या एक ग्लास पानी लीजिए, 15 से 20 बूंद दवा डालिए और उसके बाद इस दवा को पी जाइए, लेकिन सिर्फ एक बार सुबह और एक बार शाम। वही तरीका है, 30 दिन तक इस्तेमाल करें, रिजल्ट ना मिले तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। जब तक एक डीप एक्टिंग दवा ऐसे मरीज़ को ना मिले जिसे ये मेडिसिन सूट करती है, तब तक yohimbinum से हो सकता है रिजल्ट्स ना मिले। तो आई होप कि मैंने इस वीडियो में क्लियर कट तरह से बता दिया किसे सूट करेगी, कब सूट करेगी और किस डोज में लेने पे आपको फ़ायदा होगा। तो अगर आप इन सब बातों से संतुष्ट हैं, दवा को इस्तेमाल मेरे इंस्ट्रक्शन से किया है, रिजल्ट मिले हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, बड़ा अच्छा लगेगा। बातों से संतुष्ट है मेरी तो मुझे थम्स अप ज़रूर दीजिए। आगे भी ऐसी ही वीडियोस चाहिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू.